नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आजकल noconfidencemotion काफ़ी खबरों में है। आपने इस टॉपिक के ऊपर अखबारों में बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स, एडिटोरियल्स पढ़े होंगे, न्यूज़ चैनल्स में काफ़ी न्यूज़ और डिबेट देखी होगी। आज हम इस वीडियो में विस्तार से कवर करेंगे कि noconfidencemotion Parliament में होता क्या है, ये किसके द्वारा लाया जा सकता है, लोकसभा और राज्यसभा में कौन से हाउस में ये लाया जा सकता है और इसके क्या रिपरकशंस होते हैं। अगर गवर्नमेंट मान लो इस कॉन्फिडेंस को हार जाती है तो क्या होगा, अगर जीत जाती है तो क्या होगा। तो इस वीडियो में हम इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सारों को कवर करने वाले हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर न हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Indianpolity के ऊपर हमने और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट Videos बनाई हैं, जैसे प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री है, कैबिनेट है और बाकी भी जो बच्चे हैं वो हम धीरे धीरे कवर कर रहे हैं। आप हमारी Indianpolity के Playlists में जाके सारी Videos को एक बार चेक कर सकते हैं और अगर आपको अच्छे लगे तो आप हमारे Videos को देख भी सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा history, economy, geography, science and tech, environment and ecology के तमाम Videos को देखने के लिए भी आप हमारी Playlists को जरूर चेक कर सकते हैं। चलिए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। देखिए, हाल ही में मणिपुर में जो भी चीज़ें हो रही हैं आप सब जानते हैं, वहाँ पे माइतीज़ और कुकीज़ के बीच में काफ़ी जो मतभेद है, काफ़ी जो वायलेंस है वो देखने को मिल रही है। मणिपुर में हो क्या रहा है, कुकीज़ वर्सेस मैतीज़ का इशू क्या है, इसको भी हमने ऑलरेडी एक अलग वीडियो में कवर किया है। अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी समय से वो खबरों में है तो उससे हाई चांसेस है कि सवाल बन सकता है, तो उसे आप एक बार जरूर देखिएगा। तो मणिपुर में जो वायलेंस हो रही है उसकी वजह से Indian prime minister Narendra Modi ji को अभी noconfidencemotion Parliament में फेस करना पड़ेगा। पार्लियामेंट मानसून सेशन में लोकसभा के स्पीकर जो हैं ओम बिरला जी, उन्होंने noconfidencemotion को एक्सेप्ट कर लिया है अगेंस्ट गवर्नमेंट, और इसका कारण क्या है, मणिपुर वायलेंस। तो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि असल में noconfidencemotion होता क्या है। देखिए, जब भी हम noconfidencemotion की बात करते हैं तो नो कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस का मतलब हुआ कि एक ऐसा मोशन जो ये बता रहा है कि अब जनता को या फिर वहाँ पे जो एमपीज़ हैं, जो इलेक्टेड एमपीज़ हैं, उन्हें सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है, उसके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं रहा है। इसीलिए noconfidencemotion एक ऐसा मोशन लाया गया जो ये बता रहा है कि जो सरकार है उसके ऊपर जनता का और जो वहाँ के जो इलेक्टेड एमपीज़ हैं उनका कॉन्फिडेंस नहीं है। और हर एक noconfidencemotion के पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है। हम आगे जब हिस्ट्री देखेंगे कि और कौन-कौन से प्राइम मिनिस्टर्स हैं जिनके खिलाफ noconfidencemotion आया था, उसमें हम इसको अच्छे से कवर करेंगे। तो नो कॉन्फिडेंस ये तो लेमैन लैंग्वेज में हो गया कि भैया सरकार के ऊपर जो कॉन्फिडेंस है वो ख़त्म हो चुका है। असल में इसकी क्या डेफिनेशन होगी, देखिए ये मोशन है जो यूजुअली ओपोजिशन पार्टी के द्वारा लाया जाता है। अब ऑब्वियस सी बात है, जो पार्टी पावर में है, जिसकी सरकार है, वो तो लाएगी नहीं, जो ओपोजिशन पार्टी होती है वही यूजुअली ये मोशन जो है ये लेकर आती है। इस मोशन के तहत government of the day, government of the day का मतलब हुआ कि उस समय जब ये मोशन लाया गया उस समय जो सरकार है, गवर्नमेंट ऑफ द डे, अभी जैसे यहाँ पे इस बार मणिपुर के वायलेंस के ऊपर किसके खिलाफ लाया गया, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के खिलाफ लाया गया। तो गवर्नमेंट ऑफ द डे यानी इस समय किसकी सरकार है, बीजेपी की सरकार है, मोदी जी की सरकार है। तो गवर्नमेंट ऑफ द डे को फोर्स किया जाता है किस चीज़ के लिए, कि वो अपनी मेजोरिटी को प्रूव करे on the floor of the house, कि हाउस में जैसे लोकसभा है तो लोकसभा में बैठ के वहाँ पे अपनी जो मेजोरिटी है उसे प्रूव करे। अब ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि ये मान लिया गया कि अब जैसे एक जगह वायलेंस हो रही है और सरकार कुछ कर नहीं रही है, ऐसा ओपोजिशन का कहना है। तो अब ऐसा हो सकता है कि जो भी पार्टी पावर में है उसके अपने जो इलेक्टेड एमपीज़ हैं हो सकता है वो भी खफा हों, या फिर बाकी पार्टियों ने जो उस पार्टी का समर्थन किया है तो हो सकता है कि वो भी खफा हो। तो ऐसा मान लिया जाता है कि भाई ये एक इंसिडेंट हुआ है तो इससे जो एमपीज़ हैं वो क्या हैं, खफा हैं, तो हो सकता है कि वो इसको समर्थन गवर्नमेंट को ना दे। तो यहाँ पे ये बात होती है कि इसके माध्यम से जो गवर्नमेंट ऑफ द डे होती है उसे फोर्स किया जाता है कि वो अपनी जो मेजॉरिटी है उसे प्रूव करे फ्लोर ऑफ द हाउस में। अब देखिए अगर ये मोशन पास हो जाता है तो गवर्नमेंट जो है उसे रिज़ाइन करना पड़ता है। जैसे मान लो मोशन आया, जब मोशन आएगा फिर उसके ऊपर डिबेट होगी, डिबेट के बाद वोटिंग होगी, जो हम आगे पूरा प्रोसेस देखने वाले हैं। तो अगर गवर्नमेंट जो है वो अपनी मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाई, यानी कि जो गवर्नमेंट का जितने लोगों ने, जितने एमपीज़ ने पहले साथ दिया था वो साथ उनको नहीं मिल पाया, मेजोरिटी प्रूव नहीं हो पाई, तो इसका मतलब होगा कि जो मोशन ओपोजिशन के द्वारा लाया गया है वो पास हो गया, और जैसे वो पास हो जाएगा तो गवर्नमेंट जो है उसको रिज़ाइन करना पड़ेगा। अब देखिए जो noconfidencemotion होता है ये मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस इससे थोड़ा अलग होता है, मतलब बिल्कुल अपोजिट होते हैं। अब देखिए जो मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस होता है इसको गवर्नमेंट लेकर आती है, जो पार्टी इन पावर में है वो लेकर आती है अपनी मेजोरिटी को प्रूव करने के लिए, ओपोजिशन पार्टीज को काउंटर करने के लिए। तो एक होता है मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस जो कि हमेशा पार्टी इन पावर, जो कि पावर में है, जिसकी सरकार है, वो लेकर आती है। एक होती है noconfidencemotion जो कि ओपोजिशन पार्टी लेकर आती है। अभी तक आई होप आप इन दोनों को समझ चुके होंगे ये होगा क्या। अब सवाल ये आता है कि noconfidencemotion जो है उसको कौन मूव कर सकता है। तो देखिए सबसे पहली बात, ये जो noconfidencemotion है ये सिर्फ लोकसभा में ही लाया जा सकता है, लोकसभा में ही मूव किया जा सकता है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि इंडिया में पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो जो भी noconfidencemotion आएगा वो हमेशा लोकसभा में आएगा, वो कभी भी राज्यसभा में नहीं आएगा, ये आपने ध्यान में रखना है। अब इसको देखिए, जैसे मैंने कहा कि राज्यसभा में इसे मूव नहीं किया जा सकता है। अब देखिए any member of the Lok Sabha can move a noconfidencemotion. Noconfidencemotion जो है वो लोकसभा का कोई भी मेंबर, ध्यान रखिएगा एनी मेंबर, कोई भी मेंबर लोकसभा का noconfidencemotion ला सकता है। तो ये बात होगी भी who can move a noconfidencemotion, Lok Sabha में ये मोशन आएगा और लोकसभा का कोई भी member, any member of Lok Sabha can move a noconfidencemotion. मगर एक चीज़ यहाँ होगी कि जो भी मोशन आएगा उसको एटलीस्ट 50 मेंबर्स का सपोर्ट होना चाहिए। यानी कि जो भी मोशन है वहाँ पे 50 लोगों ने एटलीस्ट उस मोशन का समर्थन किया होना चाहिए। ला तो कोई भी व्यक्ति सकता है, लाएगा तो एक इंडिविजुअली, लेकिन उस इंडिविजुअल का जो मोशन होगा उसमें एटलीस्ट 50 मेंबर्स का सपोर्ट होना चाहिए। अब बात हो गई कि सिर्फ लोकसभा में आएगा, बात हो गई कि लोकसभा का कोई भी मेंबर ला सकता है, लेकिन उसको मूव कैसे किया जाता है। तो देखिए, जो noconfidencemotion होता है, सबसे पहले जो मेंबर्स उसको ला रहे हैं, मूव कर रहे हैं, उन्हें उसको साइन करना पड़ता है। उसके बाद साइन करने के बाद लोकसभा का जो स्पीकर होता है उसके पास उसे सबमिट करना पड़ता है। स्पीकर ऑफ लोकसभा जो होगा फिर वो डिसाइड करेगा कि उसको एडमिट करना है डिस्कशन के लिए या नहीं करना है। जैसे मैंने आपको तीसरी स्लाइड में बताया कि जो ओम बिरला हमारे इस समय के लोकसभा स्पीकर हैं, उन्होंने इस मोशन को एक्सेप्ट कर लिया है। तो ये बात आती है कि ये स्पीकर के ऊपर डिपेंड करता है, वो डिसाइड करेगा कि ये जो मोशन सबमिट किया गया है इसको हमने एडमिट करना है डिस्कशन के लिए या नहीं करना है। फिर अगर एडमिट कर लिया जाए तो स्पीकर जो है वो डेट और टाइम डिसाइड करता है जब उस मोशन के ऊपर डिस्कशन होगी। तो स्पीकर है वो डिसाइड करेगा तारीख और उस तारीख में समय कि इस तारीख को इस समय इस noconfidencemotion के ऊपर डिस्कशन होगी। और ये जो लोकसभा का स्पीकर डिसाइड करता है डेट और टाइम डिस्कशन के लिए, ये सारी की सारी जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उन सब के साथ कंसल्ट करने के बाद ही ये जो समय है, जो डेट है, जो टाइम है, उसको डिसाइड किया जाता है लोकसभा के स्पीकर के द्वारा। अब सवाल है कि how is the noconfidencemotion debated और वोटेड। एक बात पहले हो गई कि लोकसभा में आएगा, कोई भी मेंबर ला सकता है, 50 लोगों के द्वारा उसका समर्थन चाहिए, फिर उसको सबमिट किया जाएगा आपके लोकसभा का जो स्पीकर होगा। स्पीकर डिसाइड करेगा इसको एडमिट करना है या नहीं करना है। अगर मान लो एडमिट कर लिया जाता है तो फिर वो सारी पार्टीज के साथ कंसल्ट करके डिसाइड करेगा डेट और टाइम जब उस noconfidencemotion के ऊपर डिबेट होगी, जब उसके ऊपर डिस्कशन होगी। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि डिबेट और वोट इसके ऊपर कैसे पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहले जो मोशन है वो मूव किया जाता है उन मेंबर्स के द्वारा जिन्होंने उसको सबमिट किया है लोकसभा स्पीकर के पास। फिर गवर्नमेंट जो है उसको उस मोशन के खिलाफ रिस्पॉन्ड करना पड़ता है। गवर्नमेंट को वहाँ पे बताना पड़ता है, रिस्पॉन्ड करना पड़ता है कि ये जो मोशन हमारे खिलाफ आया है ये क्यों निराधार है, ये क्यों इलॉजिकल है, क्यों इसमें कोई सत्यता नहीं है और किस प्रकार से हमारे पास अभी भी यहाँ के मेजोरिटी मेंबर्स का यानी लोकसभा के मेजोरिटी एमपीज़ का और इस देश की जनता का भरोसा, कॉन्फिडेंस बना हुआ है। तो गवर्नमेंट जो है वो इस प्रकार से उस मोशन के खिलाफ रिस्पॉन्ड करती है।
उसके बाद अपोजिशन पार्टीज़ जो होती हैं उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो उस मोशन के ऊपर बोलें। They got this opportunity to speak on the motion. Lok Sabha में जो मोशन वो लेकर आए हैं उस मोशन के ऊपर सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने रिस्पॉन्ड किया, उसके ऊपर फिर अपोजिशन पार्टीज़ को अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो उसके ऊपर बोलें कि, और वो क्या बोलेंगे, ऑब्वियस सी बात है वो यही बोलेंगे कि किस प्रकार से सरकार ने जो भरोसा है, जो कॉन्फिडेंस है वो खोया है। तो इस प्रकार से पूरी की पूरी डिबेट होती है, सारे आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते हैं, गवर्नमेंट जो है वो अपनी सफाई देती है, अपोजिशन पार्टी जो है वो सवाल पर सवाल पूछते हैं, अपोजिशन पार्टी जो है वो ये प्रूव करना चाहती हैं कि क्यों आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, और जो गवर्नमेंट होती है, जो पार्टी इन पावर होती है, वो अपनी बात रखती है कि किस प्रकार से हमारे पास अभी भी कॉन्फिडेंस है। अब ये सारी की सारी डिबेट होने के बाद लोकसभा फाइनली वोट देती है और ये जो वोट होते हैं यही एंड में रिजल्ट बताता है कि जो मोशन है वो पास हुआ है, फेल हुआ है। और अगर पास होगा तो आप सब जानते हैं सरकार गिर जाएगी, फेल होगा तो फिर जो मोशन है वो गिर जाएगा और सरकार जो है वो बनी रहेगी। तो इस पूरी डिबेट के बाद लोकसभा जो है वो वोट देती है noconfidencemotion के ऊपर। अब ये मोशन तब पास होगा जब इस मोशन को सपोर्ट किया जाएगा majority of the member of the house. House में जितने भी मेजोरिटी मेंबर्स होंगे, ठीक है, मेजोरिटी मतलब कि सबसे ज़्यादा। अब देखो हंड्रेड परसेंट तो ना समर्थन कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट ना विरोध कर सकते हैं, तो कुछ पार्टी के हैं, कुछ ओपोजिशन के हैं, मतलब कुछ पार्टी इन पावर के होते हैं, कुछ ओपोजिशन पार्टी के। तो यहाँ पे मेजोरिटी चलती है। तो अगर मेजोरिटी जो मेंबर्स हैं, जो एमपीज हैं, उन्होंने अगर इसे सपोर्ट किया तो ये मोशन पास हो जाएगा। अगर ये मोशन पास हो गया तो फिर गवर्नमेंट जो है उसको रिज़ाइन करना पड़ेगा। लेकिन अगर गवर्नमेंट वोट को विन कर जाती है, यानी कि इस मोशन के लिए जो मेजोरिटी वोट की ज़रूरत है वो नहीं मिल पाता है, तो फिर जो गवर्नमेंट है वो जीत जाएगी और फिर एक कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो लाया जाएगा कि अब जो एमपीज़ हैं वो वोट देंगे कि आपको सरकार के ऊपर, पार्टी इन पावर के ऊपर क्या है, कॉन्फिडेंस है, भरोसा है। और देखिए जैसे ही ये मोशन डिफीट हो गया, जैसे जो noconfidencemotion है अगर वो डिफीट हो जाता है तो गवर्नमेंट जो है वो रिमेन्स इन पावर, यानी वो सरकार में रहेगी क्योंकि उन्होंने कॉन्फिडेंस जीत लिया। ये होता है। तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि इस प्रकार के जो मोशन है ये इसलिए बनाए गए ताकि किसी भी पर्टिकुलर टाइम पे ये टेस्ट किया जा सके कि जो गवर्नमेंट है क्या वो कॉन्फिडेंस जो है मेजोरिटी का उसे इंजॉय करती है हाउस में या नहीं करती है। क्योंकि समय के साथ साथ कई बार ऐसा होता है, इवन कई बार हमने ऐसा भी देखा है कि पार्टी के अंदर ही लोग जो है अपने जो मेन लीडर होता है उसके विरुद्ध हो जाते हैं। तो ये एक मतलब एक सॉर्ट ऑफ आप बोल सकते हो कि ओपोजिशन के द्वारा एक टैक्टिक्स होते हैं कहीं ना कहीं कि देखा जाए कि अगर इस प्रकार से अगर कोई भी मतलब मान लो पार्टी के अंदर या फिर गठबंधन के अंदर लूप होल है तो उस लूप होल को कैसे उजागर किया जाए और कैसे उसकी मदद से आपकी जो सरकार होती है, पार्टी इन पावर होती है, उसको गिराया जाए। तो इस प्रकार से ये टेस्ट किया जाता है कि गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट ऑफ द डे, यानी उस पर्टिकुलर टाइम में जो गवर्नमेंट है, क्या वो हाउस में मेजोरिटी का कॉन्फिडेंस इंजॉय कर रही है, यानी मेजोरिटी उसके ऊपर कॉन्फिडेंस कर रही है या नहीं कर रही है। अब ये देखो, ये बातें होती हैं पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंडर, क्योंकि हमारा जो भारत है ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। अब पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी क्या होती है? देखिए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी मतलब यहाँ पे पार्लियामेंट है। हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे देश होते हैं जैसे अमेरिका, वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है कौन है? प्रेसिडेंट है। हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन है? प्राइम मिनिस्टर है। तो प्रेसिडेंट जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, इन दोनों में क्या फ़र्क होता है, इसको मैंने प्रेसिडेंट के इलेक्शंस जब मैंने आपको कवर करवाए थे वहाँ पे मैंने विस्तार से एनिमेशन के माध्यम से इसको कवर करवाया है। तो आप मेरी indianpolity के सीरीज़ में जाइए, Elections Of President, वहाँ पर आपको प्रेसिडेंट के इलेक्शंस कैसे होते हैं वो सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। वीटो पावर क्या होती है, कैसे निकाली जाती है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है, इसको मैंने एक अलग टॉपिक में कवर किया है। तो वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। उसके साथ साथ प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या फ़र्क होता है, कौन कौन से यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, वो सारे आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एक बार उसे ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर जैसे मैंने कहा कि मेरी प्लेलिस्ट में जाइए indianpolity, वहाँ पर आपको सारी Videos मिल जाएंगी। तो अब क्योंकि भारत में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है तो इसलिए गवर्नमेंट जो है वो तभी तक पावर में रह सकती है जब तक जो वो इलेक्टेड हाउस है वहाँ पे मेजोरिटी उसके साथ है। जब तक मेजोरिटी उसके साथ है तभी तक जो गवर्नमेंट है वो पावर इंजॉय कर सकती है। अब हम थोड़ी हिस्ट्री की बात करते हैं कि क्या आज से पहले जो बाकी प्रधानमंत्री इस देश के रहे हैं, क्या उनके खिलाफ भी कभी noconfidencemotion आया है? हम देखेंगे कितने लोगों के खिलाफ आया है, कितनों के खिलाफ कितनी बार आया है, सबसे ज़्यादा noconfidencemotion किस प्रधानमंत्री के खिलाफ आया, और ऐसे कौन से प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके खिलाफ कभी noconfidencemotion आया ही नहीं, और वो कौन सा प्रधानमंत्री है जिसकी सरकार गिरी थी noconfidencemotion की वजह से। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो फर्स्ट noconfidencemotion था तो वो आया था इस देश के पहले प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी की सरकार के खिलाफ। तो जवाहरलाल नेहरू गवर्नमेंट के खिलाफ noconfidencemotion, जो पहला noconfidencemotion है वो आया था इन द ईयर ऑफ 1963। कौन लेकर आया था? आचार्य जे बी कृपलानी। अब मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी noconfidencemotion आता है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है। तो ये जो फर्स्ट noconfidencemotion आया था 1963 में against Jawaharlal Nehru government by Acharya J B Kripalani, इसका रीज़न क्या था? इसका रीज़न था प्राइम मिनिस्टर की चाइना पॉलिसी। अब आप देखो ये कब आया? 1963 में, और 1962 में हमारा युद्ध हुआ था चाइना के साथ, इंडिया चाइना वॉर। तो इमीडिएटली आफ्टर 1962 वॉर, जैसे ही उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ उसके इमीडिएट बाद उन्नीस सौ तिरसठ में प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू की जो चाइना पॉलिसी थी उसके लिए उसके ऊपर, उसके खिलाफ आचार्य जे बी कृपलानी ने 1963 में पहला noconfidencemotion Jawaharlal Nehru government के खिलाफ लाया था। तो इस देश ने फर्स्ट noconfidencemotion 1963 को देखा था। इस मोशन को उस समय 44 मेंबर्स ने सपोर्ट किया था। जैसे मैंने आपको कहा कि एक मोशन आता है फिर कुछ लोग उसको सपोर्ट करते हैं, और इस मोशन के पक्ष में बासठ, सिक्सटी टू लोगों ने वोट दिया था और इसके विपक्ष में 347, यानी कि 62 लोग चाहते थे कि सरकार गिर जाए, 347 चाहते थे कि सरकार बनी रहे। बासठ लोगों को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं था, तीन सौ सैंतालीस को था। तो इसलिए इस हिसाब से ये जो noconfidencemotion था ये क्या हो गया, ये लॉस हो गया। फिर हमारे पास आती हैं इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने अपने 16 साल के टेन्योर में, 16 साल as a prime minister, 15 noconfidencemotions face किए हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये most number of noconfidencemotion है जो भारत के किसी भी प्रधानमंत्री ने फेस किए हैं in the history of India till now. अपने 16 साल के प्रधानमंत्री के टेन्योर में 15 noconfidencemotion Indira Gandhi ने फेस किए, जो कि most number of noconfidencemotion है in the history of India. 12 motions इनके खिलाफ आए in her first stint. First stint मतलब कि जब पहला कार्यकाल, ठीक है, स्टिंट का मतलब होता है कार्यकाल। तो जो इनका पहला कार्यकाल था, 5 साल का कार्यकाल होता है, पहला कार्यकाल जब था तब 12 मोशंस इन्होंने फेस किए थे, इंक्लूडिंग एक मोशन जो कि अटल बिहारी वाजपेयी जी 1967 में इनके खिलाफ लेकर आए थे, और 3 मोशंस इन्होंने अपने सेकंड स्टिंट जो दूसरा कार्यकाल था वहाँ पे फेस किए थे। तो 12 प्लस 3 15, तो 16 साल के टेन्योर में 15 मोशंस noconfidencemotions को इंदिरा गांधी ने फेस किया था। अब यहाँ पे सवाल है कि क्या इस देश में आज दिन तक noconfidencemotion की वजह से किसी की सरकार गिरी है? तो इसका जवाब है बिल्कुल। छठी जो हमारी लोकसभा थी उसमें पहली बार इतिहास में एक नॉन कांग्रेस पार्टी पावर में आई। हमेशा से कांग्रेस ही सरकार में रही है। सिक्स्थ लोकसभा में फर्स्ट नॉन कांग्रेस पार्टी जो थी वो पावर में आई, जब नई गवर्नमेंट को लेड किया मोरारजी देसाई जी ने, और ये ओवरवेलमिंग मेजोरिटी के साथ जीते थे। ओवरवेलमिंग मेजोरिटी, इतना ज़्यादा जितनी मेजोरिटी इनको मिली थी इतना शायद उस समय किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कांग्रेस के खिलाफ लड़के इतनी ज़्यादा सीटें लाई जा सकती हैं, लेकिन मोरारजी देसाई ने वो करके दिखाया था। और नई गवर्नमेंट उन्होंने सिक्स लोकसभा बनाई जब पहली बार एक ऐसा पार्टी पावर में आई जो कि कांग्रेस नहीं थी, फर्स्ट नॉन कांग्रेस पार्टी। और उसके जो प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे? मोरारजी देसाई। अब मोरारजी देसाई जी के समय क्या हुआ, दो noconfidencemotions आए। तो जो पहला noconfidencemotion था वो तो वो जीत गए, लेकिन जो दूसरा noconfidencemotion था वो इनकंक्लूसिव रहा, यानी उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकला था।
जो डिबेट हुई उस डिबेट, उस डिस्कशन का कोई भी कंक्लूजन नहीं निकला, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी वजह से मोरारजी देसाई जी की जो सरकार थी वो गिर गई थी। तो बेसिकली हुआ क्या कि 11 जुलाई 1979 को मोरारजी देसाई जी के खिलाफ वाई बी चव्हाण, ये हैं वाई बी चव्हाण, ये noconfidencemotion लेकर आए थे। अब ऐसा क्लेम किया गया कि इनकी जो सरकार है, इनकी जो नीतियां हैं, इसकी वजह से ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ, यानी जितने भी लोग हैं, हर अलग-अलग प्रकार के जितने भी लोग हैं, वो सारों को सरकार के ऊपर जो कॉन्फिडेंस है वो ख़त्म हो गया है। इसके ऊपर डिस्कशन हुई, लेकिन वो डिस्कशन इनकंक्लूसिव रही। लेकिन उसके बाद देसाई जी ने 15 जुलाई को अपना जो रेजिग्नेशन है वो प्रेसिडेंट नीलम संजीवा रेड्डी को दे दिया और उसके बाद से उनकी जो सरकार है वो गिर गई। क्योंकि मैंने आपको Prime Minister Of India की जो पावर्स वाली वीडियो है जिसमें मैंने आपको पावर्स बताई हैं, उसमें मैंने आपको बताया है कि प्राइम मिनिस्टर है तभी मिनिस्टर्स हैं, कैबिनेट है, काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री है। अगर प्राइम मिनिस्टर मान लो रिजाइन दे देता है तो पूरी लोकसभा क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। इसे मैंने आपको काफ़ी अच्छे से उस वीडियो में जहाँ पे मैंने पावर्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर बताई हैं उसमें मैंने बताया है, आप उसे ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या मेरी प्लेलिस्ट में जाइए indianpolity, वहाँ मिल जाएगा। तो जैसे ही मोरारजी देसाई जी ने यहाँ पे 15 जुलाई को क्या किया, अपना रेजिग्नेशन दिया, तो वैसे ही जो सरकार है वो गिर गई, लोकसभा डिसॉल्व हो गई। अब यहाँ पे 3-4 सवाल बनते हैं। पहला कि ऐसा कौन सा प्राइम मिनिस्टर है जिसकी noconfidencemotion की वजह से सरकार गई, तो मोरारजी देसाई। ये जो noconfidencemotion है जिसने एक सरकार, चुनी हुई सरकार गिरा दी, इसको कौन लेकर आया था, वाई वी चव्हाण। किस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के समय फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि noconfidencemotion की वजह से सरकार गिर गई, नीलम संजीवा रेड्डी। ये तीनों आपने ध्यान में रखने हैं। अब अगर हम देखो सारी लिस्ट देखें नोकॉन्फिडेंस मोशंस की, तो हम ये पाते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री जी और पीवी नरसिम्हा राव, इन्होंने अपनी लाइफ में 3 नोकॉन्फिडेंस मोशंस देखे। मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी, इन्होंने अपने जीवन में 2 नोकॉन्फिडेंस मोशंस देखे अपने जीवन में, मतलब एज अ प्राइम मिनिस्टर। फिर जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी, इन्होंने अपने टेन्योर में एक एक noconfidencemotion देखा। लेकिन ऐसे कई प्राइम मिनिस्टर हैं जैसे चरण सिंह, वीपी सिंह, चंद्रशेखर, एच डी देवेगौड़ा, आई के गुजराल, इन्होंने कोई भी मोशन नहीं देखा, यानी इनके खिलाफ कोई भी noconfidencemotion नहीं आया। ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। यहाँ पे हमने देखा noconfidencemotion होता क्या है, कैसे आता है, कैसे वोट किया जाता है, कौन लेकर आ सकता है, कहाँ पे लेकर आ सकता है, और फिर हमने देखा कि इसकी हिस्ट्री क्या रही है, किस प्रकार से किस किस प्रधानमंत्री के खिलाफ noconfidencemotion आए हैं, किन के खिलाफ नहीं आए हैं, किन की सरकार गिरी है, और सबसे ज़्यादा noconfidencemotion किसके खिलाफ आए हैं। ये इस लेक्चर का एनालिसिस था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK, tech, geography, science, environment and ecology के तमाम Videos को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। और जितने भी Videos के मेंशन मैंने आपको इस लेक्चर में करी है वो सारी की सारी Videos आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। आप जाइए मेरी indianpolity के प्लेलिस्ट में, वहाँ पर आपको सारी Videos मिलने वाली हैं।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर आपको कोई भी कमी लगे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। मैं चाहता हूँ कि आप मेरी कमियाँ बताएं ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकूँ और अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके पास ला सकूँ। मैं काफ़ी सालों से इसके ऊपर काम कर रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि जितनी रीच मुझे मिलनी चाहिए उतनी मुझे नहीं मिल रही है। तो मैं मानता हूँ कि कुछ ना कुछ मेरी कमी होगी तभी मुझे इतनी रीच नहीं मिल रही है। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग मेरी जो कमियाँ हैं वो मुझे गिनाएँ ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव करूँ और फिर मैं उस हिसाब से अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको लेकर आऊँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल में अगर आपको कोई भी कमी लगेगी तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो भी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलेगी और अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके लिए लाने के लिए। और gk और करंट अफेयर की ऐसी Videos को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching.